कार्तिक महा के शुकल पक्ष में आने वाली प्रबोधिनी एकादशी का सनातन धर्म में विशेश महत्व बताया गया है। देवत्थान एकादशी के नाम से भी चाना चाता है। भगवान विश्नु जी वदेवी लक्ष्मी जी की अराधना करे। अब केले के पत्तों को सजा कर मंड़त तयार कर ले। इसके बाद धूत, दीप, गंगाजल, फल, फूल, केले, इत्यादी का भगवान को भोग लगाए। अब विदिवत पूर्ण विश्नु चालीसा, विश्नु आर्ती का पाठ करे। आज की दिन गउमाता को भोजन भी अवश्य करवाई। इस प्रकार विदिवत पूजा अर्चना करने से भगतों की हर्मनु कामना पूर्ण होती है। करें पूर्ण होती है।